Hello everyone, welcome to Masala Culture. आज हम देखने वाले हैं वेज grill sandwich की रेसिपी। रेसिपी 10 मिनट में बन जाएगी। sandwich बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए 2 खीरे, 2 गाजर, 2 प्याज, 2 टमाटर और 3 उबले हुए आलू। खीरा और गाजर को जो है हम कद्दूकस कर लेंगे। खीरे को कद्दूकस करने के बाद अगर उसमें से ज़्यादा पानी निकले तो आप उसको अलग कर लेना। टमाटर और प्याज को हम बारीक कट कर लेंगे। मसालों में हमें लगेंगे 1.5 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच ओरिगेनोस, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स और 1 पैकेट मैगी मैजिक मसाला। यहाँ पे मैंने लिया है 1 कटोरी Mayonnaise. अब हम लेंगे बाउल और बाउल में डालेंगे ये बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर, कद्दूकस किया हुआ खीरा और गाजर। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए मिक्स हो गया है। अब इसमें डालूंगी मैं Mayonnaise. Mayonnaise मैं यहाँ पे पूरा डाल रही हूँ, 1 कटोरी। और Mayonnaise में अब मैं डालूंगी आधा चम्मच नमक। आधा चम्मच ही डालना क्योंकि Mayonnaise में ऑलरेडी नमक होता है। नमक के बाद अब इसमें हम डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स और ओरिगेनोज। ये जो सीजनिंग्स है ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको जो है हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया, इसको साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम आलू। ये आलू जो है मैंने अच्छी तरीके से इसको मैश कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक मैंने यहाँ पे 1 चम्मच लिया है, ये हम पूरा इसमें डाल देंगे। नमक के बाद इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच लिया है लाल मिर्च पाउडर, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। और अब इसमें जाएगा मैगी मैजिक मसाला। अगर आपके पास ये नहीं है तो पाव भाजी मसाला भी आप डाल सकते हैं। और इसको जो है हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने आलू को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम यहाँ पे लेंगे 2 Bread और ये जो आलू का बैटर है उसको एक Bread पे लगा लेंगे ऐसे और इसको साइड में रख देंगे। इसके बाद हम लेंगे वेजिटेबल का बैटर और उसको भी सेम हमने जैसे आलू का लगाया था वैसे दूसरे Bread पे लगा लेना है। इन दोनों ब्रेड्स को अब हम जॉइन कर लेंगे। आप चाहे तो इसके बीच में cheese स्लाइड्स ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको टोस्ट करेंगे। टोस्ट करने के लिए मैंने घी का इस्तेमाल किया था, आप Butter भी लगा सकते हैं। नॉनस्टिक तवे पे इसको टोस्ट करना है दोनों साइड से।
इसका देखिए कलर ऐसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसको टोस्ट करना है। और ये हो गया है हमारा sandwich रेडी। sandwich बनाने के लिए मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स लिए थे उससे 15 से 20 sandwich आराम से बन सकते हैं। और आप sandwich में देख सकते हो 2 लेयर्स आई हुई है, एक पोटैटो की और एक वेजिटेबल्स की। sandwich बहुत ही yummy है और 10 से 15 मिनट में बन जाएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching.